नमस्कार मेरे किसान साथियों, आपके चैनल agri buddie ADHET में आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है दोस्तों। और आज है पाँच तारीख हो गई आज, पाँच फरवरी 2024। देखो ये पार्टी हुई है रात को। और
टाइम हो गया।
समय कितना है?
समय है सात पैंतालीस।
कितना? पौने आठ।
पौने आठ।
और बारिश दोस्तों हुई थी रात को टूंडला क्षेत्र से, आप समझ लो टूंडला से ही मैं रहता हूँ यहीं पचोखरा में। और यहाँ खेतों का हाल ये है, ये ज़्यादा बारिश नहीं हुई, भरा भी नहीं कहीं दिख रहा पानी, हल्की फुल्की बारिश हुई है। और ये देखो अभी अंदर भरे हुए झोरे में जाके दिखाएँगे कि कैसी नमी है खेतों।
बादल तो है ही अभी।
बादल तो है अभी, बादल तो धुआंधार है, पानी भरा कहीं कुछ नहीं, कहीं खेतों में दिख रहा है सब, है ना।
नहीं पानी।
ऐसी बारिश नहीं हुई तेज,
हाँ अपने आप ही।
एक पानी के बराबर नहीं हुई, बहुत हल्की है।
नहीं।
फायदा करेगी क्या ये?
फायदा क्या होना है टाइम भी है कहाँ फायदे का।
क्यों?
अभी क्या आल फाल कटने के टाइम आगे पानी भी
हाँ, हाल कटने के टाइम है, ये तो है। ये सब दोस्तों इन खेतों में बढ़िया नया बीज है। इसमें ये इसकी भी अब आल कटेगी है ना इनकी, तभी सूख पाएँगे जी।
हाँ। सही ठीक
नहीं गीले हैं एकदम खेत, हैं
मौसम क्लियर हो। मौसम क्लियर हो तो
बिल्कुल गीले पड़े हैं खेत, हैं।
मौसम भी तो अभी नहीं है क्लियर।
मौसम भी तो क्लियर नहीं है, सही बात है। इसमें देखता हूँ कैसा है आलू, <laughs> दिखाऊं दोस्तों एक झलक आप लोगों को। मैं ये दिखाने वाला हूँ कि क्या स्थिति है इस समय, मतलब नमी बारिश की कितनी है, क्योंकि कल के ग्रुप में चैट हुई तो लोग ये कह रहे हैं अरे बहुत, कोई कह रहे कि भर गए कहीं हो रहा। तो जो यहाँ की जो टूंडला की जो स्थिति है वो मैं क्लियर कर देता हूँ आपको। देखें आलू इसमें मैं ही खोदूँगा, कोई है ही नहीं, कोई बात नहीं। ओ ये दोस्तों सैंतीस सतानवे आलू है। देखो बाजरा करते हैं हम लोग गर्मियों वाला, देखो ये अभी तक करव रखी है बाजरा की, ये अभी तक करव है, तभी तो ये आलू पे जंग जैसी आती है, इसमें सब पे फंगस रहता है। आलू बढ़िया होगा पर इसमें ये मोटा आलू है। एक आलू एक ही पेड़ है, जगह तो आइडिया हो जाता है जगह से। दो आलू, ये गुल्ला, ये बड़ा, मुझे ही खोदने पड़ रहे हैं।
ये मिट्टी का ढेल। देखो ये बाजरा की, ये है दिक्कत सारी। देखो, ये, और देखो आलू। आलू पे जंग जैसी है। देखो, ये जंग।
दाने गिनती में कम है साइज़ तो
दाने तो बहुत कम है। <laughs> चार ही निकले हैं।
साइज़ तो सही है।
साइज़ तो सही है। ये है स्थिति दानों की। एक और, अब ये दूसरा पेड़ का आ जाएगा क्यों?
हम्म।
ये एक सिंग वाला है, ये दूसरे पेड़ का है। क्या क्या चक्कर है? इतने ही निकलेंगे इसमें।
नहीं जी जगह भी तो नहीं है कहीं। सही सही जगह भी तो कम है।
हम्म।
और साइज़ के हिसाब से तो ये खूब है आलू।
साइज़ के हिसाब से तो बढ़िया है।
अब ये
दूसरी जगह देखूँ? एक जगह और देखूँ, मज़बूत सा पेड़। ये वाला। हाल तो देखो बसता है। ये एक ही है।
एक ही है।
ये वाला।
हम्म।
देखो हाल। जला सा तो गया है।
हम्म। कौन पकड़ लो
फ़ोन तुम फिर सही नहीं बनाओगे। ये देखो आलू। ये देखो आलू। ये देखो ये बवाल है। ये ये जी बाजरा गर्मियों वाला अब नहीं करेंगे।
हम्म हम्म।
और ये दूसरे पेड़ का है।
नहीं इसी की है।
ये देखो आलू। सैंतीस सतानवे है दोस्तों ये। ये दूसरा है पेड़, ये वाला।
हम्म। और पेड़ से पेड़ लगा हुआ है तो कुछ पता नहीं चलता।
कुछ नहीं जगह तो आइडिया हो जाए है, आलू सब मोटा ही है।
हाँ आलू तो खूब है ही।
आलू खूब है। ये देखो,
हम्म
ये दूसरे पेड़ का आ जाएगा।
हो सकता है सूखने के बाद जो हल्की हो जाएगी।
है?
सूखने के बाद हम्म कम हो।
जंग सी है? अब होगी तो वही है ये आलू आलू का नक कम है ना? मोटा आलू हो गया। अब तो पूरे हो गए, कितने से एक सौ दस दिन के हो गए होंगे ये?
हाँ हाँ और क्या बीस तारीख को।
कितने दिन के हो गए? तो कै, कैसा कितना क्या अनुमान है इस साइज़ को देख के कैसा निकल देगा ये?
पचास के लगभग निकलेगा।
पचास कट्टे बीघा ढाई सौ बैग।
हाँ हम्म।
हम्म। जहाँ साइज़ बन गया है वहाँ दाने कम है।
दाने कम है गिनती में कम है साइज़ सही है।
ये तो कह रहा है। हैं?
साइज़ सही है गिनती में कम है।
और बारिश ऐसी कोई खास नहीं हुई कि कोई ये क्या कि भर गए खेत ऐसा कुछ नहीं है। देखो मिट्टी है।
नहीं अब अगर धूप निकला है तो बीस तारीख से खुल सकते हैं आराम से।
बीस बीस तारीख से खुद जाएँगे?
हम्म।
मतलब ढाई सौ कट्टा एक एकड़ में। लास्ट ईयर इसमें कितना निकला था इस वाले खेत में?
हम्म।
वो तो मैं सब लिखा पड़ी।
तो हाँ था ऐसा करीब बासठ का आया था एवरेज।
बासठ का सिक्सटी टू कट्टे का बीघे।
हम्म।
इस साल पचास का है हाँ।
पचास का दस कट्टे का लॉस तो है अभी।
दस कट्टे का तो बीघे में लॉस है। मौसम ये जो ठंडा मिल गया, ज़्यादा।
हाँ।
अब ये वाला देखेंगे सीपीआरआई का, नया वाला।
अब ये रोग तो था ही का और वो हाँ रोकथाम अगर कर ली तो वो तो ठीक है।
ये एक सिंह वाला था। ए, रोग का असर तो था ही, देखो। ये देखो इसमें इसमें चल है ये तो जगह वो खराब कर गया था।
हम्म।
शुगर वगैरह।
सैंतीस सतानवे दोस्तों करते हैं हम लोग ज़्यादातर। हाइब्रिड पिछले साल आधा था, आधा क्या और ज़्यादा होगा।
हम्म।
<laughs> ये है सीपीआरआई वाला। इसमें इसमें दाने ज़्यादा है तो साइज़ कम है। ये भी सब 110 दिन का हो गया ना।
हाँ।
इसमें देखें कैसा आलू। कहाँ देखूँ? गीले नहीं है बिल्कुल। बारिश मतलब ये है कि ऐसा कोई असर नहीं है कि बारिश से कि डूब गए कि ये हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। कहाँ पे देखूँ?
यही ठीक है।
यहीं देख, कहीं देख लें।
और क्या कहीं सब एक सही है तो।
सही सा पेड़ देख लूँ ये कैसे टेढ़ा मेढ़ा सा जा रहा है। देखो इसमें ये लेट ब्लाइट का असर है। अब क्या है वो तो? यहाँ देखूँ?
हम्म।
सूखा सा जगह है, देखता। ओ! हो देखो हाल देखो कितना बड़ा पेड़ है। इसमें भी बाजरा ही था, ये बाजरा तो बंद करो बिल्कुल, देखो इसमें कोई। इसमें देखो उससे साइज़ हल्का है।
हाँ उससे सही। फिर भी ठीक है वो नया सीड है तो सीड के लिए तो छोटा ही साइज़ सही है।
हाँ खैर, हमें कौन सा वो करना हम्म।
फिर ऐसा छोटा भी नहीं है।
पर अंकल दाने नहीं है तुम लोग को।
हम्म।
अभी तो है यार।
दाने सब में ही हैं ये।
है?
गिनती तो कम कम है सब में।
हम्म।
पैदावार वो पिछले साल से कम ही रही।
इसका इसका गोल है ना थोड़ा सा सुंदर भी आलू है ना।
सुंदर भी है।
हम्म। और
मैं तो देख रहा हूँ ये जे वाला समस्या है।
ये जंग वाली।
हाँ सब पे ही आ रही है लोग उससे फ़ोटो डाल रहे हैं।
हम्म।
सब पर किसी कोई बिना उसके जंग वाला है नहीं आलू।
बड़ा कितना हो गया है
हाँ बड़ा सही है।
ढक दूँ। ये स्थिति है। इसमें भी जंग है नए में भी देख सोचो।
हाँ।
जंग सी ये बाहर जरा की देन है
तो कुछ नहीं
देखो इसमें भी जल गए ये सब बीच में।
हम्म।
अब क्या, अब तो एंड ही है।
अच्छा।
ये है बारिश की बाद की स्थिति खेतों में।
हम्म। जले हुए भी दिखा फिर पता चला लोगों को तो।
जले हुए हैं क्या? वो खूब जल गया है।
हाँ।
ये उधर जली गया है बीच में।
इसमें कौन सा है?
ये सब भी, ये भी वही है सीपीआरआई ये भी सीपीआरआई का उसमें भी है। ये इसमें KHYATI है। वो तो बहुत बड़ा बड़ा हो गया होगा।
हम्म।
ये स्थिति। बाकी ये कि बारिश का कोई ऐसा नहीं है कि भर गए हों के खेत के ऐसा कुछ नहीं।
हम्म। ये लगा कितनी भर
पर आगे बारिश की पता नहीं है क्या होगा। इससे फ़ायदा भी हो सकता है इस बारिश से।
फ़ायदा तो है ही इतनी हल्की बारिश से।
लेट लेट जैसे लेट।
हाँ थोड़ी जान तो आएगी ही आलू में।
हाँ जान सी आ जाएगी ना जो लेट आलू है उनमें, जो लेट वो आई हुई है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
हम्म। अब इससे भी ज़्यादा क्या फूल के जाएगा? दाने कम किस किस दाने की संख्या किस आधार पर कम है? समझ में नहीं आ रहा।
उस समय बहुत बहुत चीज़ें चाहिए आलू के लिए टेम्परेचर भी सही चाहिए।
टेम्परेचर ही मार गया।
हाँ।
ये KHYATI है, ये तो बहुत तगड़ा हो गया हुआ।
बहुत कुछ कंडीशन चाहिए फेवरेबल कंडीशन होनी चाहिए सब।
सैंतीस सतानवे कोई क्या कुछ भी सैंतीस सतानवे एवरेज लोग अस्सी अस्सी कट्टे के बताते हैं।
हम्म।
किसी एक खेत में भले ही निकल आए।
सैंतीस हज़ार में एवरेज ज़्यादा।
हाँ ये KHYATI है।
क्वालिटी खाने की क्वालिटी खाने में अच्छा है।
खाने में बढ़िया। KHYATI, इसकी भी आल जली किसी गई,
हाँ।
है ना? देखूँ इसमें आलू कैसा है। इसमें छोटा यही पेड़ ले लेता हूँ। अरे, इसमें तो आलू ये एक छोटा वैसा ही पेड़ था।
कमी रहेगी इसका
तीन ही निकलेंगे क्या? दूसरा पेड़ देखेंगे। हम्म? ये सही है। पता नहीं चलता कौन सा पेड़ कहाँ। हाइब्रिड में फुलाव नहीं है। जी ऐसे पिछली साल इन खेतों में कितना कैसा था भाई KHYATI. वो ये कितना बड़ा हो गया है।
हम्म।
देखो ये क्या है? गुल्ले निकल रहे जगह जगह की बात है पर।
जगह जगह की बात है।
पहले पिछली साल बहुत अच्छा था KHYATI.
हम्म।
देखना।
सही है सही निकलेगा।
ए?
सही निकलेगा मतलब उतना तो नहीं निकलेगा पिछली साल का वो दस कट्टे का तो नुकसान है।
दस कट्टे का मान लो सब तुम्हें ना ओवरऑल नुकसान।
हाँ हाँ।
दस कट्टे बीघे का। सूर्य चिप्सोना देखोगे कि छोड़े?
छोड़ो देख लिए।
छोड़ो। ये दोस्तों, ये मेरा मेन उद्देश्य आपको आलू दिखाने का तो नहीं था, पर पैदावार तो देखो। और एक चीज़ से सब लोग सतर्क रहो। हर आदमी अपना अपना आकलन अपने हिसाब से करता है किसी भी चीज़ में। चाहे कोई खरीदार हो, चाहे कोई किसान हो, अपनी ज़रूरत के अनुसार काम करें, अपने ज़रूरत के अनुसार बिक्री करें, हर तरह से बिक्री करने की कोशिश करें, ठीक है? और हर आदमी अपना अपना आकलन लगाता है। कल एक कोल्ड स्टोर मालिक है, उनसे मेरी बात हुई तो लोगों ने कहा, अरे शर्मा जी, ये तो बहुत कम बता रहे हैं पैदावार बीस परसेंट आगरा में। तो हर आदमी का अपना अपना आकलन है, ठीक है? कोई कम बता रहा है, कोई ज़्यादा बता रहा है, आपको अपने हिसाब से काम करना है, अपनी खेती देखकर। धन्यवाद।